नमस्कार दोस्तों, आप सभी का study quiz with Nirmala YouTube channel पर स्वागत है। हम सॉल्व करेंगे इम्पोर्टेंट थर्टी प्रश्न। ये पिछली परीक्षाओं में आए हुए प्रश्न हैं, आप इन्हें सॉल्व कीजिए। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता कर जाएं आपके कितने सही हो रहे हैं। अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए, वो भी इन प्रश्नों को सॉल्व करके अपना मूल्यांकन करें। वीडियो को लाइक ज़रूर करें, एंड तक देखिए और प्रश्नों को सॉल्व कीजिए। ये प्रश्न first grade, second grade, patwari, gram sevak, Rajasthan में होने वाली प्रत्येक एग्जाम्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो चलिए देखते हैं, टोटल प्रश्न थर्टी है। वीडियो को जल्दी से शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों में। तो चलिए देखिए, पहला प्रश्न है, निम्न कथनों पर विचार कीजिए कि तिहत्तरवें संविधान संशोधन के अनुसरण में, यानी तिहत्तरवें संविधान संशोधन के अनुसरण में क्या है। पहले तो आपको पता होना चाहिए तिहत्तरवां जो संविधान संशोधन, संशोधन था ये पंचायती राज से संबंधित था, यानी ग्रामीण पंचायती राज से संबंधित था। तो यहाँ पर ऑप्शन है ए, पंचायती राज अधिनियम राजस्थान में 30 अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे में लागू किया गया, ये सही है। यानी कि भारत में 1993 में लागू हुआ, लेकिन राजस्थान में कब हुआ था? 23 अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे। ए ऑप्शन सही है। ग्राम सभा का वर्ष में दो बार आयोजन अनिवार्य है, ये यहाँ पर गलत है। ग्राम सभा में दो बार नहीं, कम से कम तीन महीने में एक बैठक तो होनी ही चाहिए, यानी यहाँ पर गलत है। यानी तीन महीने में एक बैठक तो एक साल में कितनी, चार बैठक होनी चाहिए, तो बी यहाँ पर गलत हो जाएगा। सी देखिए, पंचायत राज के सभी स्तरों पर महिलाओं का एक तिहाई आरक्षण अनिवार्य है, ये यहाँ पर भी सही है। डी, अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के लिए भी एक तिहाई आरक्षण है, यहाँ पर ये यानी सी और डी गलत है, ए और आ, सी सही है। तो देखिए यहाँ पे आ, इन कथनों में से कौन सा सही है ये पूछा गया है, तो ए और सी सही है, ए और सी, तो यहाँ पर ये चारों ही ऑप्शन गलत है। ए और सी यहाँ पर फर्स्ट वाला सी की जगह बी टाइप हो गया, उसके लिए मैं माफ़ी चाहती हूँ। तो यहाँ पे राइट आंसर रहेगा ए और सी, ए और सी सही है तो राइट ऑप्शन हो जाएगा वन। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान में निम्न में से नागरिकों के कौन से मौलिक कर्तव्य हैं? राष्ट्रध्वज तथा राष्ट्रगान का सम्मान करना मौलिक कर्तव्य है। आह्वान पर राष्ट्र को सेवा अर्पित करना ये भी मौलिक कर्तव्य है। सामाजिक सुधार का प्रयास करना ये मौलिक कर्तव्य नहीं है। अपने साझा संस्कृति की समृद्ध धरोहर को महत्व प्रदान करना तथा उसका संरक्षण करना मौलिक कर्तव्य है। यानी ए, बी और डी ये तीनों ही मौलिक कर्तव्य है, लेकिन सी नहीं है, तो यहाँ पर राइट आंसर रहेगा ए, बी और डी, यानी कि तीसरा यहाँ पर सही रहेगा। नेक्स्ट है, श्रीमती वसुंधरा राजे राजस्थान की प्रथम बार मुख्यमंत्री रही, यानी कब से कब तक रही ये पूछा गया है। 2004 से 9, 2001 से 3, उन्नीस सौ निन्यानवे से 3 या 2003 से 8। तो राइट आंसर रहेगा डी, 2003 से 8 वसुंधरा राजे सिंधिया प्रथम बार मुख्यमंत्री रही और 2008 में ही 26 जनवरी 2008 को इन्होंने प्रतापगढ़ नया जिला आवंटित किया था। तो राइट आंसर रहेगा यहाँ पर डी। नेक्स्ट है, ये अब तक तीन बार मुख्यमंत्री रह चुकी है वसुंधरा राजे सिंधिया। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर, निम्न कथनों पर विचार करना है, यहाँ पर दिया गया है लोकसभा में राजस्थान से कुल 25 सदस्य है, सही बात है। राजस्थान में विधान परिषद के कुल सदस्यों की संख्या 200 है। यही गलती बच्चे करते हैं, जल्दबाजी में सब सही कर देते हैं, जबकि आपको पता होना चाहिए राजस्थान में विधान परिषद है ही नहीं, तो ये ऑप्शन तो वैसे ही गलत हो गया। लेकिन घबराहट में, जल्दबाजी में बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे प्रश्न सही कर देते हैं और उनका गलत हो जाता है। सी ऑप्शन देखिए, लोकसभा में राजस्थान से अनुसूचित जाति 4 सीटें एवं अनुसूचित जनजाति की 3 सीटें आरक्षित हैं, यानी ए और सी सही है, बी यहाँ पर गलत हो जाएगा। तो राइट देखिए ए और सी, यानी कि दूसरा ऑप्शन यहाँ पे सही रहेगा। विधान परिषद में कुल सदस्यों की, मतलब विधानसभा में 200 संख्या है, इसलिए आप घबराएं नहीं, पेपर को अच्छे से, यानी जो क्वेश्चन होता है उसको दो बार पढ़िए, उसके बाद उसको समझिए और फिर सॉल्व कीजिए। अगर आप जल्दबाजी करेंगे तो लगभग आपके 100 में से 10-12 क्वेश्चन आते हुए भी आप गलत कर देंगे। इसलिए मेरा यही कहना है कि आप घबराएं नहीं और आराम से प्रश्नों को पढ़ें और उसके बाद सॉल्व करें। चलिए यहाँ पर देखते हैं, नेक्स्ट है, भारत में संसद में सम्मिलित है। संसद में कौन होता है? एक तो राष्ट्रपति होता है, राज्यसभा, लोकसभा, यानी ए और बी दोनों ऑप्शन सही हो जाएंगे। इनसे ही क्या बनती है? संसद बनती है, राष्ट्रपति, राज्यसभा और लोकसभा। सदन होते हैं, ये दोनों क्या है? सदन है, और संसद के अंग होते हैं 3। तो यहाँ पर ए और बी दोनों ऑप्शन सही है। प्रधानमंत्री, उप प्रधान, उपराष्ट्रपति होता ही नहीं है संसद का सदस्य, तो राइट आंसर रहेगा एक, ए एवं बी। नेक्स्ट है, कथनों पर इनमें से कौन सा असत्य है ये पता करना है। संविधान को 26 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को पारित किया और यह 26 जनवरी 1950 से लागू हुआ, सही बात है। लॉर्ड बेंटिंक भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे। भारत के प्रथम गवर्नर जनरल लॉर्ड बेंटिंक नहीं, कौन थे? वॉरेन हेस्टिंग्स, यानी ऑप्शन नंबर 2 यहाँ पर गलत है, फर्स्ट सही है। पंडित जवाहरलाल नेहरू भारत के प्रथम प्रधानमंत्री थे, ये भी सही है। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत संविधान के चतुर्थ भाग में समाहित है, ये भी सही है, यानी यहाँ पर बी ऑप्शन गलत है, या यही यहाँ पर आंसर हो जाएगा, यानी क्वेश्चन नंबर 6 का आंसर है बी। नेक्स्ट है, लोकसभा के बारे में निम्न में से एक असत्य पता करना है। लोकसभा की वर्तमान संख्या 545 है, वैसे पाँच सौ बावन है, लेकिन पाकिस्तान अधिकृत क्षेत्र में 7 सीटें जाने के बाद वर्तमान में 545 है, यानी ये सही है। राज्य से चुने हुए सदस्य 530 है, ये भी सही है। केंद्र शासित प्रदेशों से चुने हुए सदस्य 13 है, ये भी सही है। लेकिन एंग्लो इंडियन चुने हुए सदस्य 2, एंग्लो इंडियन सदस्य राष्ट्रपति के द्वारा चुने जाते थे, चुने नहीं या मनोनीत किए जाते थे। यहाँ पे चुने हुए सदस्य, इसलिए ये ऑप्शन गलत है। ये पेपर में आया हुआ प्रश्न है, इसलिए मैंने एग्ज वैसे कि वैसे ही ऑप्शन यहाँ पे लिए हैं, लेकिन आपको पता होना चाहिए एंग्लो इंडियन अब खत्म हो चुका है। ये मनोनीत करते थे कौन? राष्ट्रपति, लेकिन अब राष्ट्रपति मनोनीत नहीं करते हैं। तो यहाँ पे राइट आंसर रहेगा ए, बी और सी, यानी कि डी यहाँ पर गलत हो जाएगा। नेक्स्ट है, पुराने पेपर के अकॉर्डिंग ऑप्शन है ये, इससे आपको डाउट ना हो। ग्राम स्तर पर प्रतिनिधिक प्रजातंत्र जिसके द्वारा लागू किया गया वह है। ग्राम स्तर पर प्रतिनिधिक प्रजातंत्र जिसके द्वारा लागू किया गया वह है ग्राम सभा, पंचायत, सरपंच और पंच। तो राइट आंसर रहेगा यहाँ पर ए, ग्राम सभा। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के इतिहास में सबसे विवादास्पद संविधान संशोधन था कौन सा? बयालीसवां, छिहत्तरवां, सेवेंटी नाइन या फिर एटी नाइन। तो यहाँ पर राइट आंसर रहेगा बयालीसवां संशोधन, ए यहाँ पर सही हो जाएगा। ये प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के समय हुआ था। कब हुआ था? 1976 में। इसे लघु संविधान भी कहा जाता है। बयालीसवें संविधान संशोधन को लघु संविधान भी कहा जाता है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर रहेगा ए। नेक्स्ट है, किस संविधान संशोधन ने भारत में प्राथमिक शिक्षा को मौलिक अधिकार बनाया? इक्कीस, सॉरी, eighty one, eighty two, eighty six या एटी। तो शिक्षा से संबंधित कौन सा मौलिक अधिकार है आपको पता होना चाहिए, यानी कि किसके तहत जोड़ा गया। तो राइट आंसर रहेगा एटी सिक्स, सी यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अनाज रखने के बड़े मृदभांड जिन्हें गोरे बंगोट कहा जाता था किस प्राचीन सभ्यता से प्राप्त हुए? ओजियाना, कालीबंगा, जोधपुर या फिर आहार। तो राइट आंसर रहेगा यहाँ पर डी, आहार से प्राप्त हुए थे। आहार को ताम्रवती नगरी, धूलकोट आदि नामों से भी जाना जाता है। आहार उदयपुर में पड़ता है। कहाँ पर है? उदयपुर में। तो यहाँ पर राइट आंसर रहेगा इलेवन का डी, आहार। नेक्स्ट है, राजस्थान में आलिया के प्रागैतिहासिक चित्रों की खोज किसने की? Doctor S H Garden, doctor S Kumar, V S Wakankar या जगत नारायण। तो राइट आंसर रहेगा डी, डॉक्टर जगत नारायण। आलिया कहाँ पर पड़ता है? तो ये कोटा में पड़ता है। ओके, तो राइट आंसर रहेगा यहाँ पर डी। अगर वीडियो आपको अच्छी लगती है, क्वेश्चन आपको पसंद आते हैं तो अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए। वीडियो को लाइक ज़रूर करें और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता के जाएं आपके कितने सही हो रहे हैं। अगर किसी साथी ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। मेरे चैनल पर इसी टाइप से वीडियो अपलोड होती है, इसी टाइप से मैं वीडियो लेके आती हूँ जो कि आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहती है। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस कीजिए। यहाँ पर एक क्वेश्चन नंबर थर्टीन, मारवाड़ मारवाड़ में वीरता साहित्य सेवा के लिए सिरोपाव देने की परंपरा थी। सिरोपाव था यानी सर्वोच्च सिरोपाव कौन सा था? तो राइट आंसर रहेगा यहाँ पर बी, हाथी सिरोपाव। नेक्स्ट है फोर्टीन, मुगल बादशाह अपनी विजयों में से आधी के लिए राठौड़ी की एक लाख तलवारों के एहसानमंद थे, यह कथन कहा है। यहाँ पर कथन दिया गया है कि मुगल बादशाह अपनी जितनी भी विजय है उसमें आधी राठौड़ों की एक लाख तलवारों के एहसानमंद है। यह कहा था कर्नल टॉड ने। किसने कहा था? कर्नल टॉड ने। तो राइट आंसर यहाँ पर रहेगा ए। नेक्स्ट है, मंदिर स्थापत्य की भूमि शैली किस स्थापत्य शैली की उपशैली है? तो ये है नागर शैली की, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट है, बादशाह ने मेवाड़ के राणा को आपस के समझौते से अधीन किया था, ना कि बल से। यहाँ पे होगा बल से, पलते नहीं, वो टाइपिंग मिस्टेक हो सकती है। बादशाह ने मेवाड़ के राणा को आपस के समझौते से अधीन किया था, ना कि बल से। यह कथन किसका है? जेम्स टोड का, थॉमस रो का, बेनी प्रसाद का या फिर सर जे एन सरकार का? तो राइट आंसर रहेगा यहाँ पे B, sir Thomas Roe. Next है, राजस्थान में उंधिया पंथ किन में प्रचलित है? तो ये भीलों में प्रचलित है, राइट रहेगा यहाँ पर ए। नेक्स्ट है, गुब्बारा नुसरत नागपली गजक नाम है, यानी ये किसके नाम है? गुब्बारा नुसरत नागपली गजक। तो ये आपने बहुत से बार से कह सकते हैं सुना होगा, कहीं ना कहीं पढ़ा होगा। अगर नहीं पढ़ा है तो आप याद रखना कि चारों गुब्बारा, नुसरत, नागपली और गजक ये जोधपुर में, ये जोधपुर दुर्ग में रखी तोपों के नाम है। यानी क्वेश्चन नंबर 18 का आंसर रहेगा ए। नेक्स्ट है, जोधपुर जिले में पुस्तक प्रकाश पुस्तकालय की स्थापना किसने की? जसवंत सिंह, अजीत सिंह, मान सिंह या तख्त सिंह? तो राइट आंसर रहेगा यहाँ पर सी, मान सिंह के द्वारा पुस्तक प्रकाश पुस्तकालय की स्थापना जोधपुर किले में की गई थी। नेक्स्ट है, राजस्थान की संस्कृति में मुखधड़ा क्या है? माता जी को मेहंदी चढ़ाकर मेहमानों में बांटना, वधू को मूंग और घी खिलाना, लाख की चूड़ियाँ जिसमें चांदी की कड़ी पिरोई जाती है, पिरोई है ये, भोजन पकाने के लिए लकड़ियाँ जो विनायक स्थापना के पश्चात लाई जाती है। तो मुगधड़ा होती है भोजन पकाने के लिए लकड़ियाँ जो विनायक स्थापना के पश्चात लाई जाती है। राइट आंसर रहेगा डी। नेक्स्ट है, इकतीस अंदा रुपया राजस्थान की कौन सी टकसाल में बनता था? जोधपुर, सोजत, कुचामन या फिर मेड़ता? ये पूछा गया है। एक, इकतीस अंदा रुपया राजस्थान की कौन सी टकसाल में बनता था? तो ये बनता था कुचामन टकसाल में। और कुचामन कहाँ पर स्थित है या कह सकते हैं कुचामन कहाँ पर पड़ता है? तो ये पड़ता है नागौर जिले में। तो राइट आंसर रहेगा यहाँ पे इक्कीसवें का सी। नेक्स्ट है, मुगल सम्राट शाहजहां के समय से ही प्रसिद्ध नाहर नृत्य की खेलने की परंपरा कहाँ प्रचलित है? तो ये प्रचलित है मांडल, और मांडल कहाँ पर पड़ता है? भीलवाड़ा। कहाँ पर पड़ता है? भीलवाड़ा। तो राइट आंसर रहेगा यहाँ पर ए। नेक्स्ट है 23, आचार्य तुलसी ने अणुव्रत आंदोलन का सूत्रपात कब किया? 1942, 1949, 45 या 52? तो राइट आंसर रहेगा यहाँ पर बी, 1949 ईस्वी में अणुव्रत आंदोलन का सूत्रपात किया था। बी यहाँ पर सही रहेगा। नेक्स्ट है, रियासतों से संबंधित समस्याओं के समाधान के लिए रियासती विभाग की स्थापना कब की गई? 5 जुलाई 1947, 10 अक्टूबर 1946, 31 मार्च 1948 या 4 जनवरी 1947? तो राइट आंसर रहेगा 5 जुलाई 1947 को रियासती विभाग की स्थापना की गई थी।
नेक्स्ट है ट्वेंटी फाइव, मेवाड़ पुकार इक्कीस सूत्री मांग पत्र का संबंध किससे है? मोतीलाल तेजावत, माणिक्यलाल वर्मा, विजय सिंह पथिक या साधु सीताराम दास। तो राइट आंसर रहेगा यहाँ पर ए, मोतीलाल तेजावत ने इक्कीस सूत्री मांग मांगे फतेह सिंह के सामने रखी थी। तो राइट आंसर रहेगा यहाँ पर। प्रश्न आ सकता है कि इक्कीस सूत्री मांगे मोतीलाल तेजावत के द्वारा किसके सामने या किसके समक्ष प्रस्तुत की गई? तो राइट आंसर रहेगा फतेह सिंह। ओके, नेक्स्ट है ट्वेंटी सिक्स, राजस्थान के एकीकरण की प्रक्रिया के दौरान मत्स्य संघ की वार्षिक आय कितनी थी? कितनी थी बताना है। हाँ, एक सौ चौरासी लाख, दो सौ नब्बे लाख रुपए, तीन सौ चौबीस लाख रुपए, छब्बीस लाख रुपए। ये आपके लिए होमवर्क है, आप इसका आंसर कमेंट सेक्शन में बताइए। बहुत ही सिंपल है, बहुत सी परीक्षाओं में आया हुआ प्रश्न है कि मत्स्य संघ की आय कितनी थी। ओके, नेक्स्ट है, राजस्थान की किस रियासत को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने विश्व का आठवां आश्चर्य कहा था? जैसलमेर, बीकानेर, झालावाड़ या फिर कोटा? किसको कहा था तो बताइए। तो राइट आंसर रहेगा जैसलमेर, ये यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, कांगड़ कांड किस प्रजामंडल आंदोलन के दौरान घटित हुआ? जयपुर, बीकानेर, कोटा प्रजामंडल या फिर झालावाड़ प्रजामंडल। तो किस प्रजामंडल आंदोलन के दौरान घटित हुआ कांगड़ कांड? तो राइट आंसर रहेगा बी, बीकानेर प्रजामंडल। इसकी स्थापना कब हुई थी? 1936 में। कौन थे उद्घाटनकर्ता? तो वैद्य मघाराम, मघाराम। तो राइट आंसर रहेगा यहाँ पे बी, बीकानेर प्रजामंडल। नेक्स्ट है ट्वेंटी नाइन, यहाँ पर कथन है, अंग्रेजों ने अपने शपथ भंग की है, क्या उन्होंने अवध पर अधिकार नहीं किया? अतः उन्हें यह अपेक्षा नहीं करनी चाहिए कि भारतीय अपनी शपथ का अनुपालन करेंगे। सत्रह सौ सत्तावन की क्रांति के संदर्भ में यह किसने कहा? तात्या टोटे, सॉरी टोपे, हकीम अहमद, प्रताप सिंह और डी ऑप्शन है मोहम्मद अली बेग। तो यह कथन था मोहम्मद अली बेग का। ये नीमच छावनी से संबंधित थे। कहाँ से संबंधित थे? नीमच छावनी से। नेक्स्ट और अंतिम प्रश्न है, निम्न में से कौन सा तत्ववादी नहीं है? जंतर, रवा, चौतारा, सतारा। तो राइट आंसर रहेगा यहाँ पर डी, सतारा। ओके फ्रेंड्स, इन प्रश्नों को कीजिए और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं आपके कितने सही हो रहे हैं। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।